नमस्कार आप सभी खासागत है हमारे यूट्यूब चैनल टेट पास अल पर अलो नमस्कार आधी नमस्कार क्यासे हो सर्जी हम ठीक हैं आप कौन मैं सर कविंदर अलो हुगा जी वास से आप से दो बार पहले भी बात हुई यह मेरी सर्जी हुई है बताईए सर्जी मैं जो गजट रद हुआ है उसको तो होने दीजिए इसका आइडिया तो आप भी निकाल सकते हैं आप से दो तीन चीज़ेंगे देखे फिर आप याइडिया लगा लेंगे जी सर यह बताई यह के बाद भी आता है अब बताई कि कोई गजट अद्ध हो गया उसका क्या प्रोसेस है क्या क्या होता है किसके बाद यहीं पगलती कर गया जैसे आपने एक बाद भी बी के बाद आपको पता है ऐसे ही सारी चीजों पर ठीक है नहीं पता है कि सरकार कैसे काम करती विभाग कैसे काम करता है राजनीती में क्या होता है लेकिन सारी चीजों को जब देखते रहेंगे नजर रखेंगे समझ में आता जाएगा कि अच्छा यह चीज़ होता है इसके बाद अब होता है तो सब कि 2018 से 2023 के बीच में जो लोग नौकरी पा गए हैं उनका क्या होगा दो बात है कि नहीं वह तो अगर नौकरी पा गए तो निकालने को तो क्यों मतलब नहीं आप कह रहें ना नॉर्मल सी बात कह रहें ना लेकिन जो है जब लीगल पॉइंट पर जाएंगे तो जो एंसिटी है जो गजट जारी की 2018 में वह तो रद्ध हो गया तो जिस गजट से वह वैलीड थे और वह गजट ही जब रद्ध हो गया तो उनकी नौकरी जो है वैलीड तो रह नहीं गई नियम ताप तो वह एलीड है नहीं तो यहाँ पर तो दो जो है पॉइंट हो गया ना कि गजट रद्ध होने के पहले वाले और गजट रद्ध होने के बात की कंडिशन तो दोनों पर काम करना होगा ना हो जैसे कि बात कर लें जब गवर्मेंट ने ने गजट जारी किया lifetime का जीवन का तो उन्हों ने उस गजट में पश्ट लिखा कि यह जो आजिवन किया जा रहा है य 2011 से किया जा रहा है जब उस गजट में लिख दिया गया तो पीछे वाले भी आजिवन हो गया और आगे जो हो रहे हो भी आजिवन होगा लेकिन अब यहां पर सवाल उड़ता है कि जब नया गजट एंसिटी त्यार कर रही है तो अगर वो लिखेगी कि यह गजट जो है 2018 स से माने तो सुप्रीम कोर्ट के आदि इसका एक तरह से अवहिलना हो जाएगा हो जाएगा कि नहीं तो यहां पर तो जो हैं सिटी को दो काम करना पड़ेगा ना कि अब आगे के लिए जो गजट करना है वो अलग कहानी और जो पीछे 18 से 23 के बीच में जो लोग नौकरी पा करें कौन तो सुप्रीम कोर्ट ही कर सकती है तो अभी जो है यह मैटर चल रहा है लोग गये हुए थे हाई कोर्ट में जैसा नत्ता जार बढ़ती है या ने बढ़ती हैं उसमें जो कैंडिडेट सिलेक्ट हुए हैं उनको बाहर कराने के लिए बिटी सी वाले गये थे कि नह सुप्रीम कोर्ड को इची लिख देता है तो उसके सुप्रीम कोर्ड के आगे एंसिटी या ने कोई माइन तो रखता नहीं ना सरु तो निसी लिए जो आगे गजट जारी होना वो तो लगता बता रहें कि गजट तयार हो गया है मेटिंग वगर सारे हो चुके हैं आप फि को क्या क्या करना है ना अभी राजनीती से इसको थोड़ा अलग रखिए हर चीज से करें करके देखिए लेकिन अभी फिलाल जिस पॉइंट पर देख रहे हैं उतना ही देखिए दूसरी चीजों को बात में देखिएगा उनके आने से क्या हो रहा है तो एंसिटी के सामने क्यामें दो सवाल थे कि आगे बालों के लिए करना है वो कैसे रहें ओर जो कई एनके दरृएं का बड़े कर रहा है कि यह मैटर हाइख mom सपरीम कोड गया अब सप्रीम कोड जो ओडर दे देगी तो फिर सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करने सब्सक्राइब और अगर इतिफाक से मान लेते हैं जो कि होना नहीं है लेकिन एक बार चर्चा के लिए मान लेते हैं कि सुप्रीम कोड पीछे वालों के लिए अगेंस्ट और दे देती है तो फिर अब इसके आगे एंसेटी को आगे बढ़ करके उनकी फेवत में काम करना पड़ेगा कि उनके लिए क्या हां तो अब अगर एंसेटी मान लेते हैं कि सुप्रीम कोड आने से पहले कोई चीज जारी कर दे और उसके बाद सुप्रीम कोड और आ है तो फिर से एंसेटी का जो जारी हुआ फिर वो जो है चैलेंज हो जाएगा अब आप पकड़ लिए तो यानि एंसे चल रहा है तो वह गजट तो सारी मीटिंग वगर करके सारी चीज उस पर जो ले चुके हैं अल्लेड़ी उनको पता है कि राश्टे सिछानिती किता है जो है इसे बीड ही रखना तो उसी पर काम कर रहे हैं लेकिन जब कोई मैटर कोड में होता है तो वेट करना मजबूरी ह हो जाती है जैसे उदार में देख लिए बड़ा मुद्दा उठा लेते हैं कि रामंदिर मुद्दा जब कोड में रहा वहां पर एक रिट नहीं रखा जा रहा था जैसे ही पता नहीं था ना सर क्या हो सकता है अभी फिलाल में एक भासर में सुन रहे थे योगी जी का तो उन् में तो इसलिए ना कि कोड में कोई चीजा और हम करेंगे और कोड का और क्या रहा है क्या नहीं रहा उसका इफेक्ट होगा अब एंसटी अभी कोई गजट जारी करते और सुप्रिंग कोड़र उसके बाद आया तो वह कुंखी जो है आपस में टक्राइंगे और कोड़र आ ले कराएंगे तो फिर जो है कहीं कोई दिक्कत नहीं होगी सब्सक्राइब कर जिसको flights चाह्ड़ा कोज किया जाएगा तो जो पंदलब होता है अगर कुछ बदला हुआ है कि संसोधन पर नया वाला मना जाता है तो अध्य कोड का ऑडर का घूड आजए तो आगे वही चलेगा इसलिए एक पहले जो है कोट आगे अपना आदेश दे दे उसके बाद हम आगे बढ़ें अगर हम पहले कर देंगे उसके बाद कोई आदेश आता है तो फिर जो है मेरा किया हुआ सब बेकार हो जाएगा तो सब्सक्राइब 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 करना पड़ेगा कि क्या कह रही है हाला कि सुप्रीम कोड जो है इस परस्ट है कि फिवर में ही जज्जमेंट देगी क्योंकि सब्सक्राइब करें अब हमें कुछ करने को खास रह नहीं गया है तो वह क्या करते हैं देखते हैं कि इस इसमें नुक्सान किसी का हो रहा हो तो कैसे उसको रहात दिया जाए जैसे सिक्षा मितर में देख लीजिए उन वह को दो मौके उम्र में छूट वेटेज तरतरा की दिये गए उनका ट्रेनिंग जो है रद्ध हो रहा था ट्रेनिंग बचा दिये तो हमारे फैमिली में अच्छी है अगारी वाटि अब बताते हैं नुग कि तो नहीं से पूछे कि की जो है कोई काम अगद 10 साल में होना है जैसे माली पेड़ ही आम का पेड़ कटकल का कोई भी पेड़ अगर आज बीज वह तो दूनिया में तरह-टरह के लोग है किसी को आज से बहुत सारे लोगों का नाम आपने सुना होगा वह आज से 500 साल अगे तक का भुष्वारी कर देते हैं आपने किसी का कभी न कभी सुना होगा उन्होंने यह बहुत पहले बता दिया था तो कैसी वह बता पाए उनके पास तरह का नौलेज था तो उसके आधार पर 50-100 साल तक का आगे का भी वह बता देते हैं और वह चीजें समय के साथ आने पर दिखती हैं तो उनका नजरिया है और दूर दिश्टी जिसके पास नहीं है वो तो यह भी नहीं बता सकता है कि कल क्या संभावना है बहुत सारे लोग हैं आपके ही आसपास होंगे गाउंदियात में वो जो है बादल की तरफ देख करके बता देंगे इतना बज रहा है अब बहुत सारे लोग हैं वो जाएंगे घड़ी देखेंगे तब बताएंगे उसमें भी घड़ी जो है जटके में देख लिए छोटी अले सुई जो है साथ पर थी जटके में उनको लगा करने च्छे पर है तो च्छे तो कुछ गलस बता देंगे तो फर्क है ना दोनों सब्सक्राइब को तो बहुत सारी मसीनी लगा कर बताने पड़ती है तो बस यहीं फर्क है कि देखें जिनके आब बात किये हैं वह जहां काम कर रही है अंगनवाड़ी में उनका जो डेली का जो रूटीन है जो देली दिंचर्या है उनकी जो बाते वो सुन रही हैं देख पर रही है कहीं कुछ होता दिख नहीं रहा तो उस पर बात कर रहे हैं वह चीजें जो है गॉष्बर्मेंट की है राष्ट्रीय सिख्षानिती में जमी है दो सब्सक्राइब क्या होना है तो हम लोग तो जान रहे हैं कि राष्ष्ष्टीय सिक्षानिती चर्चा कर रहे हैं घ्रता है उनी समझतव होती है है तो तो सुनेय से पागल हैं पतारएं के बात कर रहे हैं सदिन नई सचानिति तो आपकि ऊबब विधाई से हमारी कूलेज होते हैं हैं इनल में इसकी उनुकोkre टेवी दी जा चुकी है हां हां तो राष्टेशित जानिती में जो कुछ है वह सब धीरे- thीरे किया जा रहा है जितनी भी किताबें आ रही है नहीं किताबें आ रही है सब लिख रहे हैं जितने कोचिंग वाले हैं हम राश्टे सिक्षानिती गरंशार पढ़ा रहे हैं कि इसकूल वाले हैं वह कहने हम राश्टे सिक्षानिती 2020 के अनुसार अपने नया पार्ट करम चला रहे हैं जितने स्कूल वाले हैं देखिए उनका अडवर्टाइजमेंट उस पर यहीं लिखा रहे हैं तो अब वो लोग जो है जो है विभाग से जुड़े हैं वही काम कर र सबस्क्राइब करूंप पिछले साल च्चिछी करने इस काम कर रहे हैं लोने फोन किया की एक इसकूल खुला है वो फिजिक्स वाला वो है और वह काफी है काफी वड़िया इसकूल खोल रहा है तो हमको तो सब कुछ पता है तो हमें पता है कि वो स्कूल कोई स्पेसल नहीं करने जा रहा है वो काम सारे स्कूल कर रहे हैं धीरे तो उनको नहीं समया रहा है कि अब यह नया स्कूल खुला है और फिजिक्स वाले का बड़ा नाम है तो अपने बच्चों को वहां से जहां पड़ रहे हैं निकालके यहां डाल दिया जाए तो समाने व्यक्ति ऐसे ही देखता सोचता है जिसको नहीं है जानकारी अब लिए क् अब जैसे आपने बताए बता है और मुझे साथ याद भी है कि अगर जोनिंग की बात है तो सब्सक्राइब दूर जाकर उसमें टैट के नम्बरों का अधार पर दी जाएगी यह कैसे दी जाएगी सर जी देखे एक जैक्टली क्या होगा कैसे होगा वह सारी चीजें तो ज वुठी है कि इतने तारीको होना है अब कोई यह पूछ दे आप से कि 10 बजे थेलु जो चीजेंने वोたい प्लान कर रही है वह सारी चीजह तो चर्चात होती ही रहे हैं अब किस रूप में करेंगे किस प्रॉसस से करेंगे फारी चीजह वह तो जब सुरू होंगे एक जो छोड़ी छोड़ी पॉइंट है वो तब समझ में आएगा अब किस आधार पर कर रहे हैं ऑनके में कर आएंगे या कि या करेंगे कि उम्रत को लेंगे और भ्रति का प्रक्रिया होगा मेरिट उसमें ऐकेडमी का रोल रहेगा कि नहीं ये सब तो जब विग्यापन अएगा जब घोसरा होगी तो क्लियर होगा लेकिन सामाने चीजह अनुमान लगागे चली जा सकती हैं कि जो है जो जो राश्टी सिखानीती में उन्ची जो को पूरा करने के लिए उतेजी सागे बढ़ रहे हैं यह लेना है तो यह वाइस तो जो है टेट का ही देखेंगे क्योंकि अगर देखा जाए तो अभी सुपर्टेट हो रहा है इससे पीछे जाएं तो यह होता आया है जबने नहीं है यह पुराना कांसेट एस पर बहुत नहीं में हमेशा होता आया है तो वही है बताते रहते हैं कि यह वाइज होगा इसमें अब वो प्लानिंग कितने पद भरने की कर रहे हैं बजट के अनुसार चलेंगे जो जानेकारी में है जो अगबार में न्यू जाए ताइलाग तीन लाग पद भरने का मतलब हो गया जो आखड़े बता रहे हैं कि 2011-2018 तक वाले पहले फेज में हो जाएंगे तो पहले फेज में भी जो है अब जैसे 11-18 तक वालों का करना है तो इसमें हो सकता है कि अलग-अलग दिन बुला लें संख्या को देखते हुए गांस्विंग वर हो सकता है कि जैसे अब तक देते आये हैं कि जहां जिसको मिल रहा है जहां जैसे सीट है उसका अधार पर दें नहीं है सीटें तो दूसरे से के नमबर थर्ड नमबर जो आप्सन आपने दिया है वहां दें हो सकता है कि इस बार जो है सीटीए इतनी जादा रहें कि मैक्समम लोगों को अपने ही जिले में मिल जाया सिट कितनी हैं और आवे दक कितने हैं जाहिसी बात है वहां तो 100 को ही मिलेगा बाकि 900 को कहीं और जाना पड़ेगा अगर किसी जिले में सीटें 1000 हैं आवे दक 400 हैं तो कॉमन सी बात है कि 400 यहीं कर यहीं पा जाएंगे दूसरे जिले वाले भी बल्कि और आ जाएंगे यहां तो यह सारी चीजें जो है कि किस जिले में मिलेगा कैसे मिलेगा यह डिपेंड करेगा आविधन के उपर सीटे कहां कितनी लेकर के आ रहे हैं अभी देखे एक भरती कुछ साल पहले 2016 में साइद आई थी 2460 अब उसमें विध्यापन निकाल दिया गया अविधन कर दिया गया उसके बाद देखिए सीटों को लेकर के ही तो आज तक भरती लटकी हुई है अच्छा जी आज तक जो है उस भरती में 8000 के आसफास सीटें लगवाग बताई जाती कि यहां सीटे ही नहीं है जीरो अच्छा जी तो अब उन जीलों में जो आविधन कर दिये दूसरे में नहीं किये होंगे या जो भी मैटर रहा हो अब उसके कारण जो है चारही हजाब भर पाए हैं 8000 सीटें आज भी खाली पड़ी है और लड़के जो है कैडिडेट जो है अनमान लगा सकते हैं लेकिन सच्चाई exactly क्या होना है कैसे हो रहा है क्या है आकड़े क्या है वो तो जब सामने आएगा तभी विभाग के लोग ही बता पाएंगे अब विभाग में भी क्या है विभाग में भी हर काम के लिए अलग अलग लोग बटे हैं अलग जो है आप बना है अगर आपको नया ख़ाता खुलवाना है उसके लिए अलग बना है अगर आपको खाता है पहले उसमें कोई दिक्कत है उसके लिए अलग काउंटर बना है आप तो उसके लिए अलग डिपार्टमेंट वहां पर बना दियागा अलग व्यक्ति को दिया गया है, है तो बैंक में ही सब कुछ, काम को बाड़ दिया गया है, अब हम जाएंगे पैसा जमा करने वाले एक पैसा जमा करेंगे, उस चाहां पूचिंग भी हमें लोन भी लेना है, अगर हम जहां जमा कर रहे हैं, वहाँ कोई व्यक्ति उस लाइन में आ गया निकालने वाला, तो पैसा उसे देगा, नहीं देगा, खिए लिया निकालने वाला अलग लाईन है, आप वहाँ जाए, तो उसको जीतना मालूम है, वो तो उतना भी बताएगा न, उसको जो जो नहीं पता है जैसे मान लेजे कि जो है कहीं पर चल रहा है सिक्षामित्रों का फाइल आदो सकता है क्यों कि उसके सामने कोई व कूछ कोई नहीं है तो बहुत सारे लोग हैं आगर के Facebook पर यहां लिखते हैं उसके पिछे पास कुछ नहीं हो रहा है उसके रिजन है आप जिससे मिलकर क्या है उसके पास पता भी है या दूसरा अगर उसको पता भी है क्या उसको जो है बाहर बताने के लिए तो इन सारी चीजों को हर कोई समझ नहीं पाता है विभाग कैसे काम करता है सारा सिस्टम कैसे चल रहा है इसलिए लोगों को कुछ समझ में नहीं आता है और यह जो नेता वेता बने हैं हर संगठन में तो यह लगता है कि हम बहुत बड़े नेता हो गए हैं जाएंगे एक दि मना करते हैं वो बताते हैं कि यह हो रहा है कोई गया है उनके पास नेता मंतरी तो है नहीं को बताना बहुत इसके आपको पता है कि एक बात इस आपको पता है कि एक के बाद भी के बाद लेकिन हर समझ में आने लगेगा अब तक आपने अपनी लाइफ में दो चार पांच दस चुनाव तो देखें होंगे अभी चुनाव होने जा रहा है अब आप चुनाव पर चर्चा करेंगे एक नया व्यक्ति जो अभी 15 16 17 18 साल का हो बच्चा वह अभी पहला चुनाव देख रहा है अभी तक अभी ध्यान न सबसामने ही हो रहा है आप जब नजर डालेंगे हर चीप नजर रखेंगे तो आप भी वह जो बताते हैं 50 साल बाद 500 साल बाद यह होना है तो भाषवाड़ी इसलिए कर पार हैं क्योंकि वह उस पर जो है थोड़ा सा महारत हासिल कर लिए हैं कि अभी आप देखिए हमारा जो आँं क्या वेज्ञानिक लोग है हुए हमारे वह अभ हुआ मंगल ग्रह तक जाने का हुआ क्या Scale के टिर हैं क्या लोत जो है सुक्र ग्राप गये है अब पिछले कुछ सालों में कुछ सालों में लेकिन जो हमारे हैं के जो पुराने गरंत्वर हैं उन्हें देखिए इन ग्रहों के बारे में बहुत कुछ लिखा हुआ है से भी नहीं थे, chyba पर. तुम समय उस समय तो ऐसे यान भी नहीं थे, कि हम चले जाएं मंगल पर चांद पर उस समय तो दूरबेन भी नहीं थे कि यहाँ से वह साब देख लें तो उस वक्त भी लोगों विखे रहे हैं उसी पर पुरा जो है हमारा जो पंचांग होता है घड़ना हर साल पंचांग आता है उसमें जिन-जिन तारीकों में लिखा होता है कि ये ग्रहन लगेगा वो ग्रहन लगेगा तो पुराने लोग थे उन लोगों ने भी कल्कुलेशन किया तो वह सारे सालों के वर्सों के ज्यान और अन्भों कर लेजिए तो जैसे जितना आसान लग रहा है कि ये बताना कि एक बाद बी आता है बी के सकते हैं इतनी सीट मिल सकते हैं अनुमान लगा रहा है ऐसे यहां पर भी तो एंसिटी जो है है वो गजट जल्द ही जारी करेगी तयार तो हो ही चुका है बस वेट है तो किसका किया होना है या तो लगभष में होना है क्यों अगर विपक्ष में होना होना होता तो जो तो चुकि अगेंस्ट में देना नहीं था तो उसमें नहीं लिखे उनको पताता कि फिर जो है जो है यह सारी चीज़े फिर उलजेंगी आएगा ही कोर्ट में तो अलग से उसका ओडर कर देंगे तो बस बेट कीजिए यह सुप्रीम कोर्ट से उमीद है कि अगला जो भी डेट अभी हमें डेट कंफर्म नहीं है डेट अगला जो भी लगेगा तो एक दो डेट में वहां से जज्जमेंट आ जाएगा उसके बाद एंसिटी अपना सारा त्यारी करी ही रखी है मिटिंग वगर्ण सारे होई चुके हैं जहां सुप्रिम कोर्ट से उडर आया उसके बाद सुप्रिम कोर्ट आने के बाद मान कर चली कि 10 दिन पंदर दिन 20 एक महीना जो भी इंसिटी वेट रुक करके जज्मेंट को समझ करके आगे जो मिटिंग वगर्ण करके फिर जो है तो पता ही है क्या क्या होना सिक्षा में समाजन वर्सवार निक्ति सारी चीज़ा होने लगेंगे उपी में भरती भी रखिए उसी कारण से नहीं आ रहा है वेट हो रहा है ठीक है ठीक है वेलकम